Whey protein खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए? तो अभी है ना बड़ा कंट्रोवर्सी चल रही है, इंडियन गवर्नमेंट ने कहा नहीं खाना चाहिए, प्रॉब्लम है ये वो। मेरा थॉट प्रोसेस ये कि मैंने Whey Protein बहुत खाया है ज़िंदगी भर, 4-4 स्कूप भी खाया है और अब मैं बिल्कुल नहीं खाता। उसका रीज़न ये है कि प्रोटीन ज़रूरी है। सो अगर आप कुछ नहीं खा रहे तो Whey Protein खाओ, अच्छी बात है। मेरे रीजनिंग अलग है, मैं ये नहीं कह रहा कि Whey Protein खाने से कोई नुकसान हो रहा है आपको। प्रोटीन खाना अच्छी बात है, Whey Protein बहुत टेस्टी लगता है और भी अच्छी बात है, मज़ा आता है। अगर आप वो सेम अमाउंट ऑफ प्रोटीन अगर आप डाइट से ले पाएँ, चिकन से, एग से अगर ले पाएँ तो बेटर है, क्यों उसमें प्रिजर्वेटिव नहीं है। मेरा प्रॉब्लम उस प्रिजर्वेटिव से कि वो प्रोटीन जैसा दिखता नहीं है, वो पाउडर है। कोई चीज़ पाउडर है, वो चिकन या एग या मिल्क, उससे आपने प्रोटीन बना दिया, मिल्क जैसा तो नहीं दिख रहा, मतलब आपने उसको कोई बचाने के लिए कुछ तो केमिकल डाले ना, वो केमिकल आपको बूढ़ा करेगा, वो केमिकल आपको कैंसर देगा। वो केमिकल हम ऑलरेडी बहुत खा रहे हैं हर चीज़ में, सब्जी में भी आ रहा है, पॉल्यूशन में भी आ रहा है, मैं एक और उसमें केमिकल डालूँ। सो मेरी डाइट के अंदर या मेरी लाइफ स्टाइल में जितना मैं कम कर पाऊँ उस केमिकल को, उतना मेरी एज बढ़ेगी, उतना मैं हेल्दी रहूँगा। सो मैं ट्राई करता हूँ कि वो सेम अमाउंट ऑफ प्रोटीन मैं अलग तरीके से खा लूँ। वैसे भी तो खा सकता हूँ बेटा, खा लूँ किलो भर चिकन, मैं खाता नहीं, वो बात अलग है, मेरे को उतनी बॉडी चाहिए नहीं। तो अगर कोई कंपटीशन में एथलीट है जिसकी पूरी लाइफ इस पे टिकी है, भैया मेरे को तो बॉडी बनानी है, तो उसके लिए बहुत ज़रूरी हो Whey Protein खाना, क्योंकि वो नेचुरल फॉर्म में खा ही नहीं सकता। कितना चिकन खा लेगा, 10 किलो खा लेगा क्या? उसके लिए ज़रूरी है। अब तुम्हें अगर पैसा नहीं कमाना बॉडी बिल्डिंग से, तो तुम अपना शरीर क्यों ख़राब कर रहे हो? इमीडिएटली तो ख़राब होगा नहीं, वो 10 साल 20 साल बाद दिखेगा तुम्हें उसकी प्रॉब्लम। सो Whey Protein अच्छा है, पर Whey Protein के अंदर जो प्रिजर्वेटिव ना, वो प्रॉब्लमेटिक है। सो बेटर है कि आप प्रोटीन खाओ जो दिखता है, चिकन खाओ, एग खाओ, पनीर खाओ, आपकी इच्छा है बेटा, कोई नुकसान नहीं है Whey Protein खाने से। मैंने इसलिए छोड़ा क्योंकि उसमें प्रिजर्वेटिव है, मैं पाउडर नहीं पीऊंगा जी। वो मेरा थॉट प्रोसेस है, because मैंने उस तरह की पढ़ाई कर ली कि प्रिजर्वेटिव से दूर रहो। सो Whey Protein नुकसानदायक नहीं है, Whey Protein का जो प्रिजर्वेटिव है ना, वो आपको जल्दी बूढ़ा करेगा, बीमारियां देगा। Peanut butter is so good, घर पे बना लो, आमंड बटर बना लो, आमंड मिल्क बना लो। आप मार्केट से लाओगे तो प्रिजर्वेटिव है, वो नुकसान देगा आपको। आप है ना घर पे Whey Protein बनाओ, कोई टेक्निक निकालो। स्टेप 1, आप अपनी MRI report मुझे WhatsApp करें। स्टेप 2, मैं आपकी MRI report को डिटेल में स्टडी करके बताऊंगा कि क्या हम आपको बिना सर्जरी के ठीक कर सकते हैं या फिर हमें सर्जरी करने की ज़रूरत है, ACL internal brace surgery, और आपके नी में ACL के अलावा और क्या क्या समस्याएं हैं और उसे हम कैसे ठीक कर सकते हैं। स्टेप 3, जब आप मुझसे मिलने आएंगे तो मैं आपके नी का डिटेल्ड फिजिकल एग्जामिनेशन करूंगा, आपकी फिल्म्स को डिटेल में देखा जाएगा और उसको देखते हुए आपसे ट्रीटमेंट ऑप्शंस डिस्कस किए जाएंगे। आपके जितने भी सवाल हैं उन सभी का मैं जवाब दूंगा। ACL internal brace surgery की रिकवरी आप देख सकते हैं हमारे फेसबुक के ACL winner group में, और देख सकते हैं कैसे एथलीट्स 3 महीने के अंदर रनिंग चालू कर रहे हैं ACL internal brace surgery के बाद। आज ही अपनी MRI report हमें WhatsApp करें।